नमस्कार दोस्तों, आयुर्वेदिक श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं एक और चमत्कारिक औषधि पौधा। ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये देखिए, अभी ये बरसात की फुहार पड़ते ही ये भूमि में से बाहर निकलना शुरू हो गया है और ये औषधि गुणों में से भरपूर है और ये बहुत अच्छा पौधा है। शायद इससे सब कोई परिचित भी होगा। ये देखिए, इसके ये फल लगने शुरू हुए हैं। इसके फल कांटेदार होते हैं। ये तीन खूंट के होते हैं, तीन नोकदार होते हैं और इसके कांटे होते हैं। इसे गोखरू कहा जाता है। दोस्तों, यह गोखरू बहुत ही अच्छी औषधि है और अनेक रोगों के काम आती है। इसका जो पौधा है भूमि पर फैलने वाला होता है और प्रसारशील होता है। ये भूमि पर फैल करके चारों तरफ काफ़ी मात्रा में फैल जाता है और फिर उसमें ये गोखरू के बिन लगते हैं और जो फल में कांटे होते हैं, इसका प्रयोग अधिकतर औषधि में किया जाता है। लेकिन इसका पंचांग भी प्रयोग किया जा सकता है, इसकी जड़ें भी प्रयोग की जाती हैं। सारा का सारा ये पौधा गोखरू का औषधि गुणों से भरपूर है। आपको किसी कोई भी अंग प्रयोग कर सकते हैं। इसकी पंचांग के अभाव में आप इसके बीजों का प्रयोग कर सकते हैं, इसकी जड़ का प्रयोग कर सकते हैं और या पूरा का पूरा पंचांग ही प्रयोग कर सकते हैं। आज मैं औषधि का प्रयोग लेकर आया हूँ इस गोखरू का, कि किस तरीका से आप इस गोखरू का प्रयोग करके अपने वृक्क की बीमारी में, गुर्दे की बीमारी में लाभ पा सकती है। अब अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबाकर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीका के वीडियो आपको मिलते रहें। दोस्तों, ये देखिए, इसके फल लगे हुए हैं। जब ये फल पक जाएंगे तो ये पूरा का पूरा परिपक्व फल हो जाएगा और अभी इसका फल आ रहे हैं, फूल भी आ रहे हैं और ये छोटा का छोटा पौधा है अभी गोखरू का, बहुत बड़ा पौधा हो जाता है। मैंने ये तोड़ तोड़ के आपको दिखाया है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए मैं आज आपको बता दूं कि किस तरीक़ा से आप इस गोखरू का प्रयोग करके अपने वृक्क की सूजन दूर कर सकते हैं, गुर्दे की सूजन दूर कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके गुर्दों में इन्फेक्शन हो गया है, गुर्दे की सूजन रहती है या किसी कारण से गुर्दे में दर्द हो रहा है, गुर्दे की पथरी भी है, तो उन सभी बीमारियों में यह गोखरू रामबाण है। आप इस गोखरू का कैसा प्रयोग करेंगे वह नुस्खा सुन लीजिए। दोस्तों, गोखरू पंचांग आप ले लीजिए और गोखरू पंचांग लेकर के आप इसको छोटे छोटे टुकड़ों में करके छाया में सुखा लीजिए। और जब ये छाया में सूख जाए तो वह सूखा हुआ पंचांग आप कूट पीस करके कपड़े से छान लें और वह छना हुआ जो चूरन है वह आप सौ ग्राम ले लें। और इसी गोखरू के छने हुए चूरन सौ ग्राम जो लिया है, इसी में आप कुल्थी का कपड़ छन चूर्ण भी सौ ग्राम ले ली। ये दो चूरन आप मिला करके एक चूरन बना ली, बस आपकी दवा तैयार है। नुस्खा पुनः सुनिए। गोखरू का पंचांग, गोखरू पंचांग का कपड़ छन चूरन सौ ग्राम और कुल्थी का कपड़ छन चूरन सौ ग्राम। आप इन दोनों चूरन को लेकर के आपस में मिला करके एक चूरन बना ली। और अगर आप फिर सुबह शाम खाली पेट इसका प्रयोग करते हैं तो गुर्दे में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन क्यों ना हो, गुर्दे निष्क्रिय होने की अवस्था में हो तो वो भी पुनः सबल हो जाती हैं। अगर आपके गुर्दों में इन्फेक्शन है, सूजन है, दर्द है, पथरी है, ये सारी की सारी समस्याएँ इस गोखरू और कुल्थी का जो योग है जो मैंने बताया है, इसका प्रयोग निरंतर करने से सारी सारी समस्याएँ समाप्त हो जाती हैं। इसके अलावा अगर आपको बाथरूम में जलन होती है, दर्द होता है, तो वे सारी की सारी शिकायतें दूर हो जाती हैं। वृक्क की निष्क्रियता में भी यह योग काम करता है। तो दोस्तों, यह बहुत ही अद्भुत है और बहुत ही अच्छा है। अगर आप इसे कुल्थी के साथ नहीं लेना चाहते तो आप ऐसे ही इसको प्रयोग कर सकते हैं। जो ये मैं दे, दिखाई दे रहा है, ये आपको हरा हरा ये पंचांग है, इसको वैसे ही लीजिए और बगैर पानी डाले किसी सिलबट्टी की सहायता से इसको महीन से महीन चटनी की भांति पीसिए ताज़ा, और फिर पीस करके कपड़े में रख करके छान लीजिए और वह जो इसका रस निकले वह रस चाय के जो कप होता है वह आधे कप की मात्रा तक आप इसे रोज़ाना सुबह और शाम पिए। अगर आप मात्र गोखरू का ही अकेले ही प्रयोग करते हैं तो ऐसा प्रयोग ही आपको वृक्क की सूजन को खत्म कर देगा, वृक्क की निष्क्रियता में काम आएगा, वृक्क के इन्फेक्शन में काम आएगा और पथरी में भी काम आएगा। अगर आप चाहें तो अकेले भी प्रयोग कर सकते हैं और अगर चाहें तो दोनों औषधियाँ भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन अगर आप दोनों औषधियाँ साथ में प्रयोग करेंगे तो रिजल्ट और भी अच्छा होगा। इसलिए जो योग मैंने बताया है वह योग आप कीजिए। गोखरू पंचांग का चूर्ण सौ ग्राम ले लीजिए और कुल्थी पंचा कुल्थी का चूर्ण सौ ग्राम ले लीजिए। आप इन दोनों चूर्ण को मिला करके एक चूर्ण बना लें और फिर इस बने हुए चूर्ण को सुबह शाम एक एक चम्मच खाना खाने के बाद लें। ऐसा प्रयोग करने से आपके गुर्दे सबल होंगे और गुर्दे की सभी प्रकार की बीमारियां दूर हो जाएंगी।
कही थी। मैंने सब मानी कि हाँ भैया मुझसे गलती है, मैंने कही कर हूँ आज की बात तुम्हें कुछ भी ना कही।
तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे अपने अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।